हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर हम वीडियोस अपलोड करते हैं फॉर Engineering Mathematics BSc student. मैंने अभी Discrete Mathematics पे वीडियोस अपलोड करना स्टार्ट किए और बहुत सारे वीडियोस मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप आई पे जाके या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा या फिर कमेंट पेन पे भी मिल जाएगा। इसमें आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं Finite State Automata या ऑटोमेशन, ये क्या टॉपिक होता है और यहाँ पे बहुत सारी लाइक जो कंसेप्ट्स हैं वो मैं आपके सामने बताने वाला हूं। सुन, एक जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है Deterministic Finite Automata और Non Deterministic Finite Automata क्या होता है और कैसे हम इसको कन्वर्ट करते हैं, ये मैं आज सिखाने वाला हूं। और ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। और सुनिए, मैं बताना चाह रहा हूं कि ये जो टॉपिक है कंप्यूटर साइंस वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी इस टॉपिक पे बहुत सारे लाइक कंसेप्ट यूज में आते हैं। तो यार देखिए स्टूडेंट, पढ़ाता हूं। या ऑटोमेशन का मतलब क्या होता है। यहाँ पे जो मैंने Finite State Machine बताई थी और इसमें थोड़ा सा फर्क है, वहां पे सिक्स टपल होते हैं, यहाँ पे हमारे पास फाइव टपल्स होते हैं और फाइव टपल्स में यहाँ पे Q summation delta Q zero and F होता है, राइट। देखो Finite State Machine पे मैंने बहुत अच्छा वीडियो अपलोड कर रखा है, वो आई पे जाके आप देख सकते हैं, है ना, क्योंकि Finite State Machine के बाद ही finite automata आपको समझ में आएगा, वहां की बहुत सारी चीजें यहाँ पे यूज आने वाली है, राइट। तो सुन, यहाँ पे हमारे पास Q summation delta Q zero and F होता है, जहां पर क्यू जो होता है वो finite non empty set of states होता है। इस यहाँ पे जो समेशन होता है is a finite non empty set of input called input alphabet. इस यहाँ पे जो डेल्टा होता है वो हमारे पास function which maps Q into summation, वहां पे हमारे पास ए फोर जी होता था Finite State Machine में, है ना। यहाँ पे हमारे पास क्या होता है सुन, डेल्टा एंड क्यू जीरो होता है, राइट। सो डेल्टा हमारे पास जो होता है वो होता है Q into summation into Q होता है, राइट, है ना। तो Q into summation into Q and it is called a transition function. और Non Deterministic Automata को हम पढ़ते हैं तो पहले हमें यहाँ पे ट्रांजिशन डायग्राम का नॉलेज होना जरूरी है। तो ट्रांजिशन डायग्राम क्या होता है, हमारे पास ये डायग्राम दे रखा है तो इसे हम टेबल बना सकते हैं और टेबल दे रखा है तो हम यहाँ पे डायग्राम बना सकते हैं, राइट। तो अगर हमारे पास ये डायग्राम दे रखा है तो हम टेबल कैसे बनाते हैं, तो सुन वही सिंपल कंसेप्ट है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, सुन यहाँ पे लिखेंगे स्टेट, है ना। एक हमारे पास यहाँ पे होता है सुन इनपुट, क्लियर है। इनपुट नॉर्मली जीरो और वन में दिया होता है, कभी कभी यहाँ पे कुछ और नोटेशन भी इनपुट पे हो जाते हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। हमारे पास दो स्टेट है, एक तो क्यू जीरो है, एक हमारे पास यहाँ पे क्यू वन है ना, दो स्टेट दे रखी है। इसमें यहाँ पे जो जीरो और वन ये जो होते हैं ये हमारे पास क्या होता है सुन इनपुट्स होते हैं, राइट। इधर देखिए सुन, इसमें यहाँ हमारे पास क्या आएगा, जीरो एंड वन आएगा, राइट। अब देखो क्यू जीरो जीरो पे, सुन क्यू जीरो जीरो पे क्या जा रहा है, खुद पे जा रहा है, राइट, है ना। एंड क्यू जीरो वन कब आ रहा है सुन, जब ये हमारे पास क्यू वन पे जा रहा है, क्लियर है। वन वन इनपुट पे हमारे पास ये क्यू वन पे भी जा रहा है, राइट। मतलब जीरो इनपुट पे तो सेल्फ पे जा रहा है एंड वन इनपुट पे ये हमारे पास क्यू वन पे जा रहा है, क्लियर है। अब क्यू वन की बात करते हैं तो जीरो इनपुट पे क्यू वन क्या हो रहा है सुन, जीरो इनपुट पे क्यू वन हमारे पास किस पे जा रहा है, क्यू जीरो पे जा रहा है, राइट। और वन इनपुट पे सुन, वन इनपुट पे ये सेल्फ पे जा रहा है क्यू वन, राइट। तो ये खुद यहाँ पे क्यू वन हो जाएगा। तो यार ये हमारे पास क्या आएगी, इसकी टेबल बनती है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, सो सुन बात करेंगे types of finite state automata. इसमें दो टाइप के हमारे पास यहाँ पे ऑटोमेटा होते हैं। फर्स्ट होता है Deterministic Finite State Automata, इसमें दूसरा होता है non deterministic finite state automata, right. इसको हम यहाँ पे DFA से डिनोट करते हैं, उसको हम वहां पे NDFA से डिनोट करते हैं। अब यहाँ पे DFA होता क्या है सुन, अगर हमारे पास यहाँ पे अलग अलग इनपुट पे अलग अलग स्टेट पे जा रहा है वो, जैसे मैं बात करूं जीरो इनपुट पे ये Q0 पे जा रहा है और वन इनपुट पे ये Q1 पे जा रहा है, तो ऐसा हमारे पास जो स्टेट होता है या ऐसा हमारे पास ट्रांजिशन डायग्राम होता है तो वो हमारे पास होता है DFA, राइट, या हम बोलते हैं इसको deterministic finite state automata, right. अगर हमारे पास यहाँ पे सेम इनपुट वो डिस्टिंक्ट स्टेट पे जा रहा है, जैसे हमारे पास यहाँ पे जीरो पे वो Q0 पे भी जा रहा है और जीरो पे वो Q1 पे भी जा रहा है, तो सुन वो हमारे पास NDFA हो जाता है, राइट, है ना। DFA और NDFA में ये डिफरेंस है, ये समझने की जरूरत है कि different input different state, same input different state, तो उस वाले केस में वो ये डिफरेंस होता है ना, सेम इनपुट पे डिफरेंट स्टेट पे जा रहा है तो वो हमारे पास यहां हो जाएगा NDFA, एंड डिफरेंट स्टेट पे डिफरेंट इनपुट पे डिफरेंट स्टेट पे जा रहा है तो वो हमारे पास DFA हो जाएगा, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। तो यही मैंने बताने की कोशिश करी NDFA में। The finite state automata is called non-deterministic finite state automata. If any particular input symbol, the machine can move any combination of the state, right? इधर देखिए सुन, देखो आप जीरो पे ये Q0 पे भी जा रहा है और जीरो पे ये Q3 पे भी जा रहा है, है ना। हमारे पास सेम इनपुट पे दो अलग अलग स्टेट पे जा रहा है, which is known as a NDF है ना। अगर ऐसा होता तो NDA पे होता है ना। अगर बाई चांस यहाँ पे ये जीरो पे तो हमारे पास Q0 पे जाए और वन पे Q3 पे जाए, अलग अलग इनपुट पे अलग स्टेट पे जाए, तो वो DFA होता है, right. So this is the difference between the DFA and NDFA. एक और बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि एवरी DFA इज NDFA, है ना। हर DFA जो होता है वो NDFA होता है, बट कन्वर्स में नॉट बी ट्रू, है ना। कन्वर्स यहाँ पे ट्रू नहीं होता है, है ना। पर एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो आपको NDFA दे रखा है और आपसे बोलेगा कि इसको DFA में कन्वर्ट करो, राइट। तो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछ ले जाते हैं और वही हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। देखते हैं सुन, अब इसको कन्वर्ट कैसे करते हैं ना, ये देखिए आप इसको convert NDFA to DFA, right. ये हमारे पास क्या दे रखा, NDFA दे रखा। अब आपको पता कैसे पड़ेगा सर ये NDFA है, तो क्या करेंगे सुन, सेम इनपुट पे डिफरेंट स्टेट आना चाहिए। देखो यहाँ पे इस जीरो पे हमारे पास ये Q0 पे जा रहा है एंड वन पे हमारे पास ये Q1 पे जा रहा है, राइट। अब आगे देखते हैं सुन, जीरो पे खुद पे भी जा रहा है और जीरो पे ये Q2 पे भी जा रहा है, है ना। तो ये सेम इनपुट पे अलग अलग स्टेट पे जा रहा है, राइट। जीरो पे भी जा रहा है एंड टू पे भी जा रहा है, है ना। तो ये जो होता है ये हमारे पास क्या होता है सुन, NDFA होता है। और अगर आप टेबल भी इसकी बनाए, जैसे मैं इसकी टेबल बनाता हूँ सुन, टेबल से भी आपको आइडिया लग जाएगा। सुन ये हमारे पास क्या दे रखा है, इसका स्टेट दे रखा है और ये हमारे पास यहाँ पे इसके इनपुट लेते हैं, है ना। इनपुट हमारे पास दे रखा है यहाँ पे जीरो एंड वन, राइट। ये दे रखा है जीरो और ये दे रखा है वन, क्लियर। इस सुन यहाँ पे इसको पढ़ते हैं आगे, है ना, समझते हैं कैसे इसकी टेबल बनाएंगे, राइट, है ना। जो टेबल बना रखी है इसी को मैं करके बता रहा हूँ, आपको चीजें समझ में आएगी, राइट। आगे बढ़ते हैं सुन, ये हमारे पास क्या दे रखा है सुन, एक तो Q0 दे रखा है, एक हमारे पास Q1 दे रखा है और एक हमारे पास यहाँ पे Q2 दे रखा है, राइट। आगे बढ़ते हैं सुन, अब देखो जीरो पे, जीरो पे खुद पे खुद पे जा रहा है तो Q0 हो जाएगा, और वन पे कहाँ जा रहा है सुनिए, Q1 पे जा रहा है, दिख रहा है ना, वन पे Q1 पे जा रहा है। आप Q1 लेते हैं सुन, Q1 हमारे पास यहाँ पे जीरो पे, तो जीरो पे ये खुद पे भी जा रहा है और जीरो पे Q2 पे भी जा रहा है, राइट। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास Q1 Q2, है ना। अगर दो स्टेट हमारे पास यहाँ पे इनपुट की टेबल में आ जाती है, राइट, तो वो हमारे पास ND पे होता है, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। अब देखो सुन यहाँ पे वन पे देखते हैं, तो वन पे हमारे पास क्या हो रहा है सुन, Q1 खुद पे भी जा रहा है, है ना, और सुन वन पे हमारे पास और क्या हो रहा है, देखो Q1 पे वन पे कहाँ जा रहा है, सुन वन पे बस यही हो रहा है, राइट, तो Q1 ही हो रहा है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं सुन Q2, है ना, Q2 को देखते हैं सुन, तो Q2 पे हमारे पास जीरो, सुन जीरो पे खुद पे भी जा रहा है और बस खुद पे ही जा रहा है मेरे हिसाब से, जीरो पे इसके अलावा कुछ हो नहीं रहा है, राइट, तो ये Q2 हो जाएगा, राइट। अब बात करते हैं सुन वन पे, तो यार वन पे ये खुद पे भी जा रहा है एंड Q1 पे भी जा रहा है, राइट, तो ये क्या हो जाएगा सुन यहाँ पे Q1 and Q2 हो जाएगा, राइट। तो यार ये हमारे पास क्या है सुन, NDFA है, है ना। अब इसको DFA में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो इसकी तरीका होता है, मैं यही आपको समझाता हूं कि कैसे हम इसको DFA में कन्वर्ट करते हैं, राइट। एक हम बनाते हैं इसकी टेबल, है ना। तो जब भी हमारे पास ऐसा क्वेश्चन आता है तो कैसे इसको हम कन्वर्ट करते हैं, राइट, तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो हम यहाँ पे लिखेंगे स्टेट, यहाँ लिखेंगे इसका इनपुट, है ना, और यहाँ लिखेंगे इसका जीरो एंड वन, क्लियर है। समझना बड़ा अच्छा कंसेप्ट है और ये समझने की जरूरत है, है ना। आगे बढ़ते हैं, ना, देखते हैं, समझते हैं। इसमें सबसे पहले जो इसका फर्स्ट वाला है ये तो एज इट इज हमें लिखना है, है ना, इसको एज इट इज लिखना है ना, इसको कहीं लेने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारे पास इनपुट आ रहा है इन दोनों में से कोई एक अपने को यहाँ लेना है, पर यार Q0 तो ऑलरेडी है यहाँ पे, तो इसको हटा दो, अब Q1 को लेंगे, है ना। अगर यहाँ पे Q0 नहीं होता तो फिर हम Q0 को लेते, राइट। अब हम Q1 को लेंगे, राइट। अब Q1 पे लेते हैं, सुन, राइट। अब Q1 पे हमारे पास इनपुट क्या आ रहा है, राइट, तो ये Q1 है हमारे पास, यहाँ ले लो, चलो Q1 पे हमारे पास इनपुट क्या आ रहा है, Q1 Q2 आ रहा है, तो यार ये हमारे पास हो जाएगा Q1 and Q2, right. So soon Q1 पे हमारे पास इनपुट क्या आ रहा है, Q1 Q2 आ रहा है, लिख लिया। अब Q1 पे हमारे पास वन पे क्या इनपुट आ रहा है, सुन Q1 आ रहा है, तो ये हमारे पास Q1 हो जाएगा, राइट। अब सुनिए हमने Q0 ले लिया, Q1 ले लिया, अब यहाँ पे आएंगे सेकंड में, अब ये लेंगे, राइट, तो हम लेंगे यहाँ पे ये Q1 and Q2, right, ये ध्यान देने की जरूरत है। आगे बढ़ते हैं, सुन इसको लेते हैं, है ना। अब ना सकते हैं सुन Q1 Q2, ये हमारे पास Q1 है, ये हमारे पास Q2 है, दोनों का जीरो पे इनपुट क्या आ रहा है, सुन Q1 Q2 आ रहा है। देखो यहाँ पे Q1 Q2 आ रहा है, यहाँ पे Q2 आ रहा है, तो अल्टीमेटली क्या आएगा, Q1 Q2 ही आएगा, तो ये Q1 Q2 आएगा। नाउ Q1 Q2 का वन पे इनपुट क्या आ रहा है, है ना, तो Q1 Q2 ये इसका वन पे इनपुट आ रहा है Q1 Q2, तो अल्टीमेटली ये Q1 Q2 ही आ रहा है, राइट। अब देखो अब कुछ बचा नहीं है, राइट। देखो हमने Q0 भी ले लिया, Q1 भी ले लिया, ये भी ले लिया, राइट, और लास्ट में हमारे पास ये तीनों सेम आ रहा, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसकी फाइनल स्टेट आ जाएगी, राइट। अब इसका हम डायग्राम बनाते हैं ना, तो डायग्राम कैसे बनाएंगे, तो मैं डायग्राम यहाँ पे बनाता हूँ ताकि आपको चीजें समझ में आए। तो इसमें एक तो हमारे पास यहाँ ये इसको पूरा एक स्टेट लेके चलेंगे, राइट, तो मैं इसका डायग्राम यहाँ बनाता हूँ, राइट। तो ये हमारे पास दे रखा है Q0, ये हमारे पास दे रखा है इसका Q1, और ये मैं ले लेता हूँ Q1 Q2, राइट. अब देखो सुनो, इसमें Q0 Q0 पे जा रहा है, राइट, खुद पे जा रहा है और ये जीरो हो जाएगा, राइट। Q0 Q1 पे जा रहा है, तो Q0 Q1 पे जा रहा है और ये वन आ रहा है, गेटिंग माय पॉइंट. इसमें Q1 क्यू वन क्यू टू पे जा रहा है, राइट। तो Q one Q one Q two पे जा रहा है, ये एक स्टेट लेंगे हम पूरा, राइट। और यहाँ पे हमारे पास क्या रहा है सुनिए, जीरो हो जाएगा, राइट। अब इधर देखो क्यू वन क्यू वन पे जा रहा है वन पे, तो ये सेल्फ लूप हो जाएगा हमारे पास, है ना। इसमें बात करेंगे Q one Q two Q one Q two पे जा रहा है ना, खुद पे जा रहा, तो उस वाले केस में हमारे पास ये जीरो हो जाएगा। Getting my point. Q one Q two Q one Q two पे जा रहा वन पे, राइट, तो यार ये वन पे भी जाएगा। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो सुन ये हमारे पास क्या आ जाएगा, DFA हो जाएगा। आप देखो यहाँ पे सेम इनपुट पे हमारे पास दो अलग अलग स्टेट पे नहीं जा रहा है, राइट, है ना, क्योंकि ये हमारे पास अलग अलग इनपुट पे अलग अलग स्टेट पे जा रहा है, तो ये हमारे पास क्या जाएगा सुन, DFA हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पे DFA में कन्वर्ट करते हैं। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। सो सुन मैं थोड़ा सा इस डायग्राम में क्लियर करना चाहता हूं, आपके मन में सवाल उठेगा कि सर यार आपने ये DFA बताया, क्योंकि यहां पे एक थोड़ा सा कंफ्यूजन ये है कि जीरो पे भी ये सेम स्टेट पे जा रहा है और वन पे भी सेम स्टेट पे जा रहा है। हमारे पास यहाँ पे NDFA की परिभाषा होती है कि अगर हमारे पास सेम इनपुट पे वो अलग अलग स्टेट पे जा रहा है तो वो NDFA होता है, और DFA की परिभाषा ये होती है हमारे पास कि डिस्टिंक्ट इनपुट पे डिस्टिंक्ट स्टेट पे जाना चाहिए, राइट। पर अगर बाई चांस डिस्टिंक्ट हमारे पास यहाँ पे इनपुट पे अगर सेम स्टेट पे जा रहा है तो यार ये भी हमारे पास क्या होता है सुन, DFA होता है। बस ये क्लियर करना चाहता हूं कि सेम स्टेट पे हमारे पास डिफरेंट इनपुट हो सकता है यहाँ पे, है ना, कि भाई यहाँ जीरो पे भी इस पे जा रहा है एंड वन पे भी इस पे जा रहा है, राइट। तो यार ये हमारे पास DFA होता है, ये NDFA नहीं होता है। गेटिंग माय पॉइंट, ये मैं थोड़ा क्लियर करना चाहता हूं। आगे बढ़ते हैं। सो सुन बात करेंगे convert the following NDFA into DFA, right. जैसे हमारे पास ये दे रखा है, इसको NDFA को अपने को DFA में कन्वर्ट करना है, तो कैसे करेंगे, सबसे पहले हम इसकी टेबल बनाएंगे, राइट। तो आप देख रहे हो क्यू जीरो क्यू वन लिख देंगे यहाँ पे, है ना। अब देखो जीरो, तो यार जीरो पे हमारे पास ये क्यू जीरो पे जा रहा है और जीरो पे हमारे पास क्यू वन पे भी जा रहा है, राइट। तो ये क्यू जीरो क्यू वन हो जाएगा, राइट। अब बात करेंगे सुन यहाँ पे वन, तो वन पे हमारे पास क्यू जीरो, तो क्यू जीरो वन पे कहां जा रहा है सुन, ये जा रहा है ना, क्यू वन पे जा रहा है, तो ये क्यू वन आ जाएगा, राइट। सुन क्यू वन की बात करेंगे तो क्यू वन हमारे पास सबसे पहले देखेंगे जीरो, तो जीरो पे क्यू वन खुद पे आ रहा है, एंड बात करेंगे वन पे, तो वन पे क्यू वन इधर भी आ रहा है एंड इधर भी जा रहा है, तो क्यू वन भी आएगा और क्यू जीरो भी आएगा, राइट। तो ये हमारे पास NDFA है, गेटिंग माय पॉइंट। अब इसको हमें DFA में कन्वर्ट करना है, तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, इधर देखिए सुन यहाँ पे, तो सुन यहाँ पे लिखेंगे हम स्टेट, है ना, और यहाँ पे लिखेंगे हम इसका इनपुट, राइट। और ये हमारे पास दे रखा है सुन जीरो एंड वन, क्लियर है, ये हमारे पास दे रखा है, क्लियर है। सबसे पहले जो हमारे पास स्टार्टिंग टेबल है वो तो एज इट इज लिख दो, उसमें तो टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। क्यू जीरो क्यू वन एंड ये आ जाएगा हमारे पास क्यू वन, राइट। इसको हम एक स्टेट बना के लिखेंगे, राइट। अब बात करते हैं सुन यहाँ पे इन दोनों में से कोई एक लेते हैं, तो मैं क्यू जीरो क्यू वन लेता हूँ यहाँ पे, है ना, ये सुनिए लिखूंगा क्यू जीरो क्यू वन। अब Q zero Q one, Q zero Q one पे जीरो पे क्या इनपुट आ रहा है, तो क्यू जीरो क्यू वन दोनों लेंगे तो यहाँ पे क्यू जीरो क्यू वन आ रहा है, यहाँ पे क्यू आ रहा है, तो अल्टीमेटली क्यू जीरो क्यू वन आ जाएगा, राइट। तो ये आ जाएगा हमारे पास Q zero and Q one, right. अब बात करते हैं सुन यहाँ पे आउटपुट, सुन अब बात करते हैं वन पे इनपुट कितना आ रहा है, राइट। तो वन पे इनपुट कितना आ रहा है, तो हमारे पास आ रहा है Q zero Q one, Q zero Q one, इसका जो हमारे पास वन पे इनपुट आ रहा है वो आ रहा है क्यू जीरो क्यू वन, तो यार ये भी हमारे पास क्यू जीरो क्यू वन आ रहा है, राइट।
अब देखो सुन हमने यहाँ पे ये ले लिया, मतलब ये तो ऑलरेडी है, ये ले लिया। अब हम Q1 लेंगे यहाँ पे, है ना, Q1 लेंगे, राइट। अब Q1 पे देखते हैं, सुन Q1 पे हमारे पास यहाँ पे जीरो पे इनपुट क्या आ रहा है, सुन Q1 आ रहा है, राइट। और अब सुन यहाँ पे वन पे हमारे पास इनपुट क्या आ रहा है, Q0 Q1 आ रहा है, राइट। तो ये आ जाएगा हमारे पास Q0। अब देखो सब आ गए हमारे पास, हर चीज यहाँ पे हमने स्टेट ले लिया ना, Q0 भी ले ली, Q1 भी ले ली और Q0 Q1 भी ले ली, राइट। अब हम क्या करते हैं, सुन इसका डायग्राम बना लेते हैं ना। तो यार ये हमारे पास डायग्राम आएगा, ये आएगा Q0, ये आएगा Q0 Q1 and ये आएगा हमारे पास Q1, राइट। अब बनाते हैं सुन Q0 से Q0 1 जा रहा है, राइट। तो यार ये हमारे पास जीरो आएगा, Q0 से मतलब Q1 जाएगा ना, Q0 से Q1 जाएगा तो ये वन आ रहा है, क्लियर है। इसमें Q0 से Q1 में Q0 से Q1, इसमें ये सेल्फ जा रहा है हमारे पास, है ना, ये जीरो हो जाएगा, राइट। और Q0 Q1 से Q0 Q1 1 भी आ रहा है। अब आप देखोगे सर ये तो हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है कि सेम इनपुट जा रहा है, जीरो पे भी इस पे जा रहा है और वन पे भी इस पे जा रहा है, है ना। ये हमारे पास डीएफ है ना, NDFA नहीं है ना। NDFA में क्या होता है, हमारे पास ध्यान देने की जरूरत है कि सेम इनपुट पे हमारे पास अलग अलग स्टेट पे जाना चाहिए ना, ऐसा नहीं हो रहा है, क्लियर। अब बात करेंगे सुनिए यहाँ पे Q1 का Q1 पे जा रहा है तो ये हमारे पास जीरो हो जाएगा, राइट। एंड सुनिए यहाँ पे Q1 से Q0 Q1 जा रहा है ना, तो Q1 से Q1 जीरो जा रहा है ये, तो ये हमारे पास वन हो जाएगा। तो यार ये हमारे पास क्या बनेगा, इसका DFA बनेगा, राइट। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पे कन्वर्ट करते हैं। इसमें एक बार और ध्यान देने की जरूरत है कि जो भी हमारे पास यहाँ पे तीनों स्टेट एक जैसी हो जाती है यार, वो हमारे पास क्या होती है, इसकी फाइनल स्टेट होती है। और आपको यहाँ पे इसको डायग्राम में इस तरह से बताना है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। इसमें नेक्स्ट चीज समझने की जरूरत है और transition table of the finite state automata. आपको ये बोला जा रहा है कि इसकी ट्रांजिशन टेबल बनाओ और कुछ नहीं करना है। तो यार ट्रांजिशन टेबल तो हम बहुत इजीली बना सकते हैं, इसमें कुछ नहीं करना है, है ना। सुनिए ये हमारे पास एस जीरो है, ये हमारे पास एस वन है, राइट। ये हमारे पास एस टू ले लीजिए और ये हमारे पास एस थ्री ले लीजिए, क्लियर है। बना दो यार, कोई बात नहीं, आप कैसे भी इसको आगे पीछे करके लिख सकते हो, उसमें टेंशन वाली बात नहीं है। इसमें एस जीरो एस वन पे जा रहा है, राइट। तो यार एस जीरो एस वन पे जा रहा है तो ये हमारे पास क्या हो रहा है, एस वन जीरो हो रहा है, राइट। अब जा रहा है एस जीरो एस टू पे, तो एस जीरो हमारे पास एस टू पे जा रहा है, तो यार ये हमारे पास वन हो रहा है। अब बात करेंगे एस वन एस थ्री पे जा रहा है, तो यार एस वन एस थ्री पे जा रहा है तो ये हमारे पास जीरो हो रहा है। सो सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, convert NDFA to DFA. आपसे पूछा रहा है कि इसका एनडीएफए को DFA में कन्वर्ट करना, राइट। तो यहाँ पे हमारे पास जो इनपुट है उसको हमने दे रखा है यहाँ पे ए से और बी से, है ना, दो हमारे पास यहाँ पे दे रखा है, क्लियर। दो इनपुट आ रहे हैं ए और बी, राइट। तो देखो यहाँ पे एस जीरो, सुन एस जीरो हमारे पास यहाँ पे जब ए पे बात करेंगे तो यार ए पे हमारे पास क्या हो रहा है, सुन एक तो खुद पे जा रहा, सेल्फ लूप जा रहा, तो यार एस जीरो हो रहा, एक हमारे पास यहाँ पे क्या जा रहा है, सुन ये जा रहा, देखो ये तो ये जा रहा और एक हमारे पास ये जा रहा, तो एस जीरो एस वन हो जाएगा, राइट। ठीक है, एस जीरो एस वन हो रहा है, राइट। एंड बी, बी पे देखेंगे तो यार ये हमारे पास बी पे जा रहा, देखो ये, है ना, ये सुनिए जाएगा, तो ये हमारे पास हो जाएगा एस थ्री, क्लियर। इस तरह से लिखेंगे। अब एस वन को लेंगे, इस वन एस वन है, है ना, एस वन से कहाँ कहाँ जा रहा है इसको देखो, है ना। तो एक तो हमारे पास सेल्फ लूप जा रहा है बी पे, मतलब है ना, और एक हमारे पास ये जा रहा है बी पे, राइट। तो ये आएगा एस वन और एस थ्री, है ना। तो यार एस वन एस थ्री हमारे पास ये बी पे ला जाएगा, और ए पे लिए देखो यहाँ पे, तो ए हमारे पास कहाँ रहा है, एस वन ये आ रहा देखो ए, है ना। तो ये S zero S S one जो है एस जीरो पे जा रहा है फॉर ए इनपुट, राइट। तो अब बात करेंगे सुन एस टू, तो एस टू लूप, एस टू पे आ जाओ आप, ये रह गया हमारे पास एस टू। अब एस टू से हमारे पास ए कोई इनपुट आ रहा है क्या, तो देखो ए इनपुट नहीं आ रहा है हमारे पास, यहाँ पे दो ही इनपुट आ रहे हैं, एक तो बी आ रहा है और एक बी आ रहा है, तो एक तो सेल्फ पे जा रहा है और एक हमारे पास एस जीरो पे जा रहा है, तो एस जीरो एस टू हो जाएगा और यहाँ पे इनपुट नहीं आएगा ए वाले केस में, राइट। अब एस थ्री की बात करेंगे तो एस थ्री में सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे कि जो एस थ्री है वो यहाँ पे ए भी आ रहा है और बी भी आ रहा है ना। तो पहले ए की बात करते हैं, तो यार ये ए पे एस वन पे जा रहा है तो एस वन आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे, है ना। फिर हमारे पास ए पे ये एस जीरो पे भी जा रहा है, देखो यहाँ पे ये है ना, तो ये आ जाएगा, राइट। फिर ये एस टू पे भी जा रहा है, है ना, तो देखो यहाँ पे हमारे पास ये एस टू पे जा रहा है, ए पे, है ना, तो ए पे यहाँ पे यहाँ पे ये तीनों स्टेट पे जा रहा है। एंड सुनिए यहाँ पे बी हमारे पास कहाँ पे इनपुट दे रहा था, बी हमारे पास खाली एक ही इनपुट दे रहा है जो कि एस वन, राइट। तो यार इस तरह से हम इसकी टेबल को बनाते हैं। अब इसमें इसका कैसे हम यहाँ पे कन्वर्ट करेंगे ना, तो कन्वर्ट कैसे करते हैं, इधर देखिए आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैं इसको वापस करता हूँ यहाँ पे, क्लियर है, और इसको यहाँ पे इनपुट करेंगे यहाँ पे, क्लियर है, सॉरी स्टेट सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे स्टेट के बारे में, राइट। इसमें बात करेंगे यहाँ पे स्टेट, और यहाँ पे बात करेंगे हम लोग क्या आएगा सुन यहाँ पे इनपुट, और ये हमारे पास जीरो है और ये सॉरी ए है और ये हमारे पास बी है, राइट। अब इसको हम कन्वर्ट करते हैं, क्लियर है, इसको इसको हम कन्वर्ट करते हैं डी एफ एम, राइट। तो डी एफ एम सबसे पहले फर्स्ट जो हमारे पास आएगा वो तो एज इट इज आएगा एस जीरो, ये आएगा हमारे पास एस जीरो एस वन, है ना, और ये आएगा हमारे पास एस थ्री। अब सुनिए जो एस जीरो एस वन है इसको हम यहाँ लेंगे, right, S zero S one. अब एस जीरो एस वन में आ जाइए, एस वन एस जीरो और एस वन, यहाँ पे हमारे पास ये एस जीरो एस वन आ रहा है, यहाँ पे एस जीरो आ रहा है, राइट। तो ये एस जीरो एस वन ही आएगा यहाँ पे, क्लियर है। तो ये आएगा हमारे पास एस जीरो एस वन। अब इसका बी पे इनपुट चेक करिए, तो एस जीरो एस वन पे बी पे इनपुट जो आ रहा है वो एस वन एस थ्री आ रहा है, राइट। तो ये हमारे पास आएगा एस वन एस थ्री, है ना। अब इस सुनिए यहाँ पे ये ले लिया, अब हम इस एस थ्री को लेंगे, क्लियर है, ये एस थ्री आ जाएगा, राइट। अब एस थ्री पे देखो सुनिए जा रहा है S zero S one S two, है ना, जो हमारे पास ए पे इनपुट है, तो ये आएगा हमारे पास क्या आएगा सुनिए, आएगा S zero S one and S two आ रहा है बी ए पे हमारे पास इनपुट, और एस वन एस थ्री में हमारे पास जो इनपुट आ रहा है बी पे वो हमारे पास एस वन आ रहा है, राइट। तो ये आ जाएगा। अब देखो एस जीरो एस वन ले लिया, एस थ्री, अब इसको लेंगे एस वन एस थ्री, है ना, S one S one S three लेंगे, तो ये हमारे पास एस वन है, ये हमारे पास एस जीरो, तो इस पे एस जीरो आ रहा है और इस पे S zero S one S two आ रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम S zero S one S two, है ना, S zero S one and S two, है ना। चूंकि एस जीरो ऑलरेडी इसके अंदर कवर हो रही है इसलिए डबल अलग से लिखने की जरूरत नहीं है ना। अब इस एस वन एस थ्री पे हमारे पास यहाँ पे देखेंगे ए बी पे हमारे पास इनपुट करा है, एस वन एस थ्री पे हमारे पास आ रहा है S one S three and S one, तो एस वन एस थ्री दोनों ही कवर हो जाएगा, राइट। तो एस वन एस थ्री आ जाएगा, राइट। अब हमारे पास ये आ, आ, ये आ गया, ये आ गया, एस वन एस थ्री आ गया। अब इसको लेंगे S zero S one and S two लेंगे, राइट, ये लेंगे हम लोग यहाँ पे, है ना, ठीक है ना, सुनिए लेंगे हम, क्लियर है। थोड़ा सा मैं इसको बढ़ा देता हूँ, सुनिए एस वन एस टू ले लेंगे, राइट, ये इसको हम ऐसे करेंगे, क्लियर। अब देखो सुनिए यहाँ पे S zero S one S two, तो S zero S one and S two, तो हमें यहाँ पे एस जीरो एस वन ही आ रहा है, क्लियर है, इसके वाला कुछ आ नहीं रहा, तो ये आएगा हमारे पास S zero and S one, right. So soon S zero S one S two पे हमारे पास यहाँ पे S zero S one S two पे हमारे पास बी का जो इनपुट आएगा वो एस वन भी आ रहा है, एस जीरो भी आ रहा है, एस टू भी आ रहा है और एस थ्री भी आ रहा है, राइट। तो यार ये आ जाएगा हमारे पास S zero S one S two and S three, ये तीनों आ जाएंगे, राइट। अब देखो हमारे पास ये आ गया, अब ये एस वन बाकी रह गया, तो यार इस एस वन को पहले निपट लेते हैं ना, फिर लास्ट में इस एस जीरो को ले लेंगे, राइट। तो एस वन लेंगे तो यार एस वन पे हमारे पास यहाँ पे क्या एस वन एस जीरो आ रहा, ये तो एस जीरो ही आएगा, राइट। और ये आएगा हमारे पास S one S one and S three आ जाएगा। अब इसको लो एस वन, ये रह गया, बाकी सब ऑलमोस्ट सभी स्टेट आ गया ना। तो S zero S one S two and S three, right, चारों स्टेट को लेंगे, तो चारों स्टेट को लेंगे तो सुनिए यहाँ पे S zero S one S two आ जाएगा यहाँ पे, है ना। यहाँ तो आ जाएगा हमारे पास S zero S one and S two आ जाएगा, और यार यहाँ आ जाएगा हमारे पास S zero S one S two and S three आ जाएगा, राइट। तो ये आपको समझने की जरूरत है। सुन यहाँ पे हमारे पास एस थ्री नहीं आ रहा है, क्लियर है, तो हमारे पास यही आएगा, क्लियर है। ये ध्यान देने की जरूरत है। अब इसकी टेबल बना लो यार, मुझे लगता है अब इसके बाद हो गया फाइनल हमारे पास, है ना। अब इसकी टेबल बना लीजिए, क्लियर है, है ना। तो सुनिए यहाँ पे हमारे पास क्या इतनी स्टेट आ रही है ना, एस जीरो आ रहा है ना। तो एक काम करेंगे, मैं यहाँ पे एस जीरो लिखूंगा, फिर यहाँ पे हमारे पास ये आएगा S zero S one, right. फिर हम इसको ले लो, सुनिए यहाँ पे एस थ्री ले लो इसको, ठीक है ना। फिर हमारे पास यहाँ पे आएगा ये S one S three, right. फिर ये आएगा हमारे पास S zero S one S two, right. फिर ये आएगा हमारे पास एस वन एंड लास्ट में हमारे पास ये आ जाएगा S zero S one S two and S three, right. अब इसको कनेक्ट करते जाओ, देखो S zero S zero S one पे जा रहा है ना, तो S zero S zero S one पे जा रहा है, तो ये हमारे पास हो जाएगा ए। एस जीरो एस थ्री पे जा रहा है, तो एस जीरो हमारे पास एस थ्री पे जा रहा है ना, तो मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ, तो ये हमारे पास इस पे चला जाएगा, तो ये बी हो जाएगा, राइट, है ना। फिर हमारे पास S zero S one S zero S one पे जा रहा है, तो सेल्फ लूप हो जाएगा, राइट। तो ये सेल्फ लूप हो जाएगा ए वाले केस में, है ना, इस तरह से हम इसको ले सकते हैं। एंड S zero S one से एस वन एस थ्री जा रहा है, तो ये एस वन एस थ्री जाएगा, तो ये हमारे पास बी आ रहा है, क्लियर है। फिर एस थ्री से हमारे पास S zero S one S two जा रहा है, तो एस थ्री से हमारे पास ये एस पे जा रहा है, तो यार ये हमारे पास ये ए हो जाएगा, क्लियर है। एस वन एस थ्री से एस वन पे जा रहा है, तो एस थ्री से एस वन पे जा रहा है, तो ये हमारे पास बी हो जाएगा, राइट। इसी टाइप से एस वन एस थ्री से S zero S one S two जा रहा है, तो एस वन एस थ्री से S zero S one S two जा रहा है, तो यार ये हो जाएगा, ये हमारे पास ए हो जाएगा। एस वन एस थ्री से एस वन एस थ्री जा रहा है, तो यार ये हमारे पास सेल्फ लूप बी हो जाएगा, क्लियर है। अब S zero S one S two से एस जीरो एस वन जा रहा है ना, तो S zero S one S two से एस जीरो एस वन जा रहा है ना, तो यार ये हो जाएगा, ये हमारे पास ए आ रहा है, right. And S zero S one S two से ये तीनों स्टेट चारों पे जा रहा है, तो यार ये हमारे पास बी हो जाएगा, क्लियर है। ये ध्यान देने की जरूरत है, ओके। सो सो नेक्स्ट हमारे पास बोला जा रहा है कि एस वन एस जीरो पे जा रहा है, तो ये एस वन है, ये हमारे पास एस जीरो पे जाएगा तो ये यहाँ जाएगा, राइट। और ये हमारे पास आ रहा है एस वन ए आ जाएगा, क्लियर है। इसी टाइप से next S one S one S three पे जा रहा है, तो एस वन जो है वो एस वन एस थ्री पे जा रहा है, तो यार यहाँ से आपको वापस इसको लेना पड़ेगा, तो मैं थोड़ा सा कलर चेंज करता हूँ, तो यार ये जो आएगा ये हमारे पास ऐसा आएगा और ये हमारे पास हो जाएगा इसका बी, राइट। तो इस तरह से आपको बनाना पड़ेगा। Next S zero S one S two S three है, है ना, ये S zero S one S two पे जा रहा, तो ये हमारे पास यहाँ जा रहा, तो यार ये हमारे पास ये हो जाएगा, क्लियर है, और ये ए आ जाएगा, राइट। एंड ये S zero S one S two S three ये खुद पे खुद पे जा रहा है, तो ये हमारे पास बी हो जाएगा। तो यार इस तरह से हम इसका डायग्राम बनाते हैं और ये हमारे पास क्या हो जाएगा, सुन इसका डी एफ ए हो जाएगा, राइट। तो थोड़ा सा भारी है बट हाँ समझने की जरूरत है। एंड सुन यहाँ पे जो हमारे पास फाइनल स्टेट होगी यार वो हमारे पास क्या होगी, सुन ये होगी, क्लियर है, है ना, जिसमें मैक्सिमम स्टेट कवर करती है ना, हम उसको ऐसा फाइनल स्टेट कह सकते हैं, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। सो सुनिए यार ये क्वेश्चन आपके कमेंट बॉक्स के लिए और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। इसमें मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इस टाइप की बहुत सारे वीडियोस मैं आपके लिए अपलोड कर रहा हूँ। सो सुनिए जो Finite State Automata का जो कंसेप्ट है मुझे लगता है आप सभी को समझ में आया होगा। इस टाइप की और भी जो Discrete Mathematics की प्लेलिस्ट है आप यहाँ जाके देख सकते हो। इसमें मेरा जो नया वाला चैनल जिसमें मैं CSIR NET, GATE और IIT JAM exam के लिए बहुत सारे वीडियोस अपलोड करता हूँ, वो यहाँ जाके देख सकते हो और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। Thank you.